अस्सलाम वालेकुम, welcome to Hamara Pyara kitchen. चलिए जी, आज हम बनाएंगे Manda Gosht। तो Manda Gosht के लिए यहाँ पे देखिए एक कुकर रख ली हूँ मैं, और यहाँ पे मैं तीन बड़े साइज़ के प्याज है तो इसको ले ली हूँ और लंबे लंबे पीसेस में कट कर ली हूँ। इसको डाल देती कुकर में। यहाँ पे मैंने साढ़े सात सौ ग्राम गोश्त ली हूँ। यहाँ पे ये सारा Mutton इसमें डाल देती कुकर में। और इसमें डालने के बाद यहाँ पे देखिए थोड़े से हम मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच ले लेती हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, और यहाँ पे और थोड़े से कुछ स्पाइसेस है ये भी हम ऐड करेंगे। यहाँ पे तीन तेज़ पत्ते ले लेती हूँ, दो लौंग ले लेती हूँ, हाँ थोड़ी सी दालचीनी के टुकड़े ले लेती, दो काली इलायची ले लेती हूँ और दो छोटी हरी इलायची ले लेती। बस इतने मसाले इसमें जाएंगे अभी। और यहाँ पे इसको हम इसमें डाल देते हैं। और यहाँ पे देखिए आधा कप तेल ली हूँ मैंने, लेकिन पूरा तेल नहीं डालूँगी, थोड़ा बचा लूँगी। यहाँ पे हाफ टी स्पून हल्दी भी डाल देंगे और हाफ टी स्पून नमक भी ऐड करेंगे गोश्त के हिसाब से। बाकी का ग्रेवी का नमक हम आगे डालेंगे। तो यहाँ देखिए इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। और ये मिक्स हो रहे मसाले, तो यहाँ पे देखिए हम Mutton के हिसाब से पानी डाल लेंगे, गला लेंगे इसको और यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे इसको कुकर को हम कुकर में गला रहे गोश्त, आप चाहिए तो पतीले में बनाइए, थोड़ा वक्त जाएगा लेकिन बन जाएगा पतीले में। तो चलिए जी इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। और यहाँ पे इसको लगा देती हूँ मैं ढक्कन। पानी मेरे को थोड़ा कम लगा तो पानी और थोड़ा ऐड कर लूँगी। और वैसे भी ये रेसिपी में पानी ज़्यादा नहीं होता है, तो ये एक खानदेशी रेसिपी है। तो यहाँ देखिए मैंने एक टी एक चम्मच मैंने खसखस ली हूँ। यहाँ पे मैंने वो, वो कलिंगड़ की सी बीज ली हूँ एक च, दो चम्मच, और यहाँ पे दस से बारह मैंने काजू ली हूँ। और चलिए जी उसको हम थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेंगे। यहाँ देखिए हाफ टी स्पून ज़ीरा, थोड़ा सा जायफल का टुकड़ा और पाँच छोटी इलायची और तीन, तीन से चार लौंग, दो एक काली इलायची और थोड़े से जावित्री के जावित्री के टुकड़ा हम लेके इनको सबको पीस लेंगे। यहाँ देखिए काली मिरी मैं थोड़ी सी डाल देती हूँ, छः सात काली मिरी भी डाल देती हूँ, उसका एक महीन सा पाउडर बनाएंगे। चलिए जी यहाँ पे मांडे बनाएंगे। मांडे के लिए देखिए मैंने जो कप से मैं आटा डाल रही हूँ उतना ही मैंने मैदा पहले छान के ली हूँ और उतना ही अभी मैंने गेहूं का आटा छान रही हूँ। तो दोनों की क्वांटिटी सेम रखेंगे। और यहाँ पे देखिए नमक डाल देते हैं और यहाँ पे पानी से इसको बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा एक आटा गून लेंगे, एक अच्छा सा डो बना लेंगे इसका। यहाँ देखिए आटे को अच्छे से गून लेती हूँ मैं और अच्छे से मुक्की मार के आटा एकदम स्मूथ सा गूनेंगे। तो चलिए आटा गूंदे गया है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा तेल लगा के इसको मैंने फिर से हाथ फिरा के रख दी हूँ। चलिए आटे को रख लेते साइड में। तो यहाँ देखिए गोश्त के तरफ आते कुकर खोल ली हूँ मैंने। तो गोश्त है तो हमारा देख सकते हैं आप गल चुका है, बस अभी थोड़ा से बाकी है कसर, तो हम इसको ग्रेवी में भुनते भुनते में गला लेंगे। तो यहाँ देखिए एक बार मिक्स कर लेती हूँ मैं इसको अच्छी तरह से। तो चलिए यहाँ पे अभी एक चम्मच भर के मैं अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर लूँगी और यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और जो ये पानी इसमें है इतने ही पानी में अभी हम गलाएंगे। यहाँ देखिए मैंने एक टेबलस्पून भर के मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ली हूँ, आधा चम्मच मैंने तीखी मिर्ची का पाउडर ली हूँ और एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर ली हूँ। अब ये सारे मसाले, सूखे मसाले इसमें डालेंगे और इसको यहाँ पे खूब अच्छे से हम मिलाते हुए इनको भुनेंगे, पकाएंगे अच्छी तरह से। तो चलिए जी यहाँ देखिए जो मसाला हमने पीसे थे ये यहाँ पे अभी आधा डालेंगे और आधा हम बाद में डालेंगे, तो इसको साइड रख देते बाकी के। और यहाँ देखिए मैंने अभी यहाँ पे आधा कप तेल मैंने और इसमें डाली हूँ, आधे कप से थोड़ा ज़्यादा है। मैंने पहले शुरुआत में ही तेल आधा कप डाली थी। तो यहाँ देखिए इसको अच्छे तरह से अभी नमक भी मैंने इसमें थोड़ा सा डाली टेस्ट के हिसाब से। और जो ये हमने काजू, खसखस और खरबूज की बीज पीसे थे, ये इसका पेस्ट इसमें डाल दिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। और जिसमें अभी इतनी इतनी ग्रेवी जो दिख रही है ना, इसको हम खूब पका के ऐटा लेंगे। तो यहाँ देखिए ढक्कन खोल ली हूँ मैं, खूब बार बार खोल के उसको चेक कर रही थी। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी रेसिपी आज की तैयार है। तो खूब अच्छे से इसको यहाँ पे भून लेंगे। और यहाँ देखिए ये जो हमने थोड़े से मसाले अब बचा के रखे थे, जो पीसे थे हमने मसाले, ये मसाले इसमें ऐड डालेंगे। खुशबू वाले मसाले होते हैं ये, इससे रेसिपी बहुत अच्छी बनती है। और आज की रेसिपी हमारी कैसी लग रही है आपको, रेसिपी अच्छी लग रही तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए वहाँ पे हमारा गोश्त बन चुका है, तो उसको हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिए है। अब यहाँ आते हैं हम मांडे बनाते हैं। तो यहाँ देखिए लोइयाँ तोड़ लेती हूँ मैं इस तरीके से। ये रोटी जो होती है ये रुमाली रोटी की तरह ही होती है, पतली होती है, लंबी बड़ी होती है एकदम। तो इसको अभी हम लोई तोड़ के अब इसके यहाँ देखें बेल रहे हैं हम इनको। खूब अच्छे से बेलेंगे इनको, पतली एकदम बेलेंगे और यूँ हाथों से देखिए थोड़ी सी हम फैला भी लेंगे। चलिए जी तावे पे इसको डाल देती हूँ मैं। ये मांडे को वो लोखंड के तावे पे बनाया जाता है, तो अब इतना बड़ा तावा तो लोखंड का नहीं है हमारे पास, तो चलिए हम यही हमारे तावे पे इनको सेक लेते हैं। तो यहाँ देखिए अच्छे से अलट पलट के हम मांडों को सेक लेते हैं। तो है ना ज़बरदस्त सी मज़े की रेसिपी। रेसिपी अच्छी लग रही तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना दोस्तों। जो नए आए चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करना। चलिए जी यहाँ देखिए तवे पे इनको हम फोल्ड कर लेते हैं इस तरीके से, और बाकी की भी सारे मांडे हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो चलिए ये दूसरे भी मैं डाल देती हूँ।
ये देखिए कितने फटाफट से बन जा रहे हैं, आराम से बन जाती रेसिपी। तो चलिए इनकी भी साइड चेंज कर लेते हैं और इन बाकी के भी सब मांडों को हम बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए जी हमारे इस मांडे भी तैयार हो चुके हैं, अब उतार लेते हैं हम। तो चलिए अब इनकी प्लेटिंग भी करके हम आपको दिखाते हैं। ये देख सक रहे हैं ना कितने मांडे हमारे अच्छे बने हैं। तो चलिए ये डाल देती मैं। ये देखिए हमारा सालन भी रेडी है, मांडे भी तैयार है। तो जल्दी जल्दी आप जाइए, इसे देखिए रेसिपी को और जल्दी से चैनल को लाइक शेयर करिए और आपकी क्या राय है कमेंट में बताना। तो हम फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। आपका बहुत सा ख्याल रखना, हमें भी दुआओं में याद रखना। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।